Welcome to class oxide current affair. Daily current affair के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे 29 june 2023 current affair in Hindi and English. Start करते हैं। कोई डाउट क्वारी हो तो आप मुझे यहाँ जुड़ के बात कर सकते हो। पहला जो current affair है वो ये है कि इंडिया को मिला है सिक्सटी सेवेंथ रैंक इस चीज में, तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने जारी किया है एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स। तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने एक इंडेक्स, एक सूचकांक जारी की है एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स, और इस रैंक में इंडिया की पोजीशन आई है सिक्सटी सेवेंथ। अगली करंट अफेयर है नाथन लियोन। नाथन लियोन ये बन गए हैं पहले बॉलर जिन्होंने 100 कंसेक्यूटिव टेस्ट वर्ल्ड क्रिकेट खेला है। जो लगातार 100 टेस्ट मैच जो है वो खेलने वाले जो है वो प्लेयर कौन बन गए हैं? नाथन लियोन, ठीक है, और ये बॉलर है। नेक्स्ट, अभी रिसेंटली आप लोगों ने जरूर न्यूज सुना होगा कि टाइटेनिक को देखने के लिए कुछ लोग गए, वहां पे वो डूब के, अ, उनके अनफॉर्चुनेट बेसिकली वहां पे उनकी डेथ हो गई है ना। तो पहले तो वो जिस, अ, शिप के थ्रू गए थे वहां पर, शिप तो नहीं था वो एक सबमरीन लाइक था, तो उसका नाम एक थोड़ा सा याद रखो, टाइटन सबमर्सिबल, टाइटन, ठीक है, जिसके थ्रू वो गए थे देखने के लिए। अब जब ये वहां पे डूब गया, एक्सीडेंट हो गया या इसके साथ दुर्घटना जो हो गई, तो इसका बचाव करने के लिए, इसकी रेस्क्यू करने के लिए जो, जो दूसरा रोबोट जो लगाया गया था, उस रोबोट का नाम याद रखो विक्टर 6000। तो विक्टर 6000 जो है एक फ्रेंच, एक फ्रांसीसी रोबोट था जिसको जो है अभियान में शामिल किया गया था, ठीक है, तो नाम याद रखना है, तो विक्टर भी याद रखना है और ये टाइटन नाम भी याद रखना है। नेक्स्ट, इंडिया की पहली हाइड्रोजन पावर्ड ट्रेन। देखो आप ट्रेन को देखते हो तो पहले के टाइम में कोल को बर्न करके चलाता था, चलती थी, है ना, कोयला वो जला करके। फिर अभी हम लोग देखते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी, अ, जो है उसको यूज किया जा रहा है, लेकिन अब और आगे एडवांस जो है हम लोग जा रहे हैं, अब हाइड्रोजन को यूज करेंगे ट्रेन को चलाने के लिए। तो हाइड्रोजन पावर्ड ट्रेन जो है इंडिया की पहली, ये चलेगी हरियाणा के जींद डिस्ट्रिक्ट से, ठीक है। नेक्स्ट, एक इंडियन, एक इंडियन ओरिजिन की एक पर्सन है आरती होला माइनी, इंडियन ओरिजिन के पे-, अ, पर्सन है, है वैसे अमेरिकन, ठीक है। तो ये जो है ये सिलेक्ट हो गई है as United Nation secretary general Antonio Guterres. तो इनको जो है सिलेक्ट किन्होंने किया है, तो जो यूनाइटेड नेशन के जो सेक्रेटरी जनरल है कौन है, एंटोनियो गुटरेज जो है, इन्होंने इनको कैसे क्या सिलेक्ट किया है, तो सिलेक्ट किया है director of United Nation office for outer space, short form में क्या है यूएनओओएसए। तो director of United Nation office of outer space, इसके डायरेक्टर के रूप में इलेक्ट हो गई है कौन, आरती होला मैनी। ये इंडियन ओरिजिन के है, इंडियन नहीं बोल रहा हूं मैं, इंडियन ओरिजिन की है ये। नेक्स्ट, अगली जो करंट अफेयर है वो ये है कि जो यूनियन मिनिस्टर है पोर्ट शिपिंग वाटरवे या आयुष मंत्रालय के, कौन, सर्बानंद सोनोवाल, तो इन्होंने रिसेंटली रिलीज किया है एक गाइडलाइन। गाइडलाइन किस चीज की है, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, सीएसआर। देखो सीएसआर क्या होता है कि जो भी प्राइवेट कंपनी है ना, तो उनको भी ना समाज के लिए, सोसाइटी के लिए कुछ करना होता है, ठीक है।
इसके लिए गाइडलाइन जारी की जाती है सरकार के द्वारा कि मान लो कोई कंपनी इंडिया में काम कर रही है, बहुत सारा प्रॉफिट कमा रही है, तो क्या उसकी ज़िम्मेदारी नहीं है कि वो इंडिया के लिए कुछ करे, क्योंकि इंडिया से प्रॉफिट कमा रही है तो बहुत बार होता है कि ये स्कूल कहीं बना देंगे या सोसाइटी के लिए कुछ और कुछ करेंगे, तो इस तरह का वर्क करते हैं। तो इसी का गाइडलाइन जो है ये जारी किया गया है कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। और इस गाइडलाइन को क्या कहा गया है, गाइडलाइन का नाम याद रखो, तो सागर सामाजिक सहयोग, सागर सामाजिक सहयोग। अगली करंट अफेयर देखते हैं। एक मिनिस्टर है नारायण राणे, तो इन्होंने लॉन्च किया है चैंपियन 2.0 पोर्टल। तो चैंपियन 2.0 पोर्टल जो है ये नारायण राणे ने लॉन्च किया है। ये पोर्टल जुड़ा हुआ है एमएसएमई सेक्टर से। एमएसएमई का मतलब क्या है, जो माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज है, जो छोटे जो छोटे या मीडियम साइज के जो कंपनी जो है जो इंडिया में काम कर रही है, तो उनसे ये जुड़ा हुआ है, ठीक है। ये पोर्टल उनसे रिलेटेड है, तो नाम बस याद रखो, चैंपियन पोर्टल एमएसएमई से जुड़ा हुआ है, लॉन्च किया है नारायण राणे ने। अगली करंट अफेयर देखते हैं। एक रैंकिंग आई है, रैंकिंग को जारी किसने किया है, तो याद रखो क्वार्क क्वाक वेरली, ठीक है। तो Quacquarelli Symonds world university ranking 2024 की, ठीक है, 2024, अ, 2023 पूरा साल होगा, उसके लिए 2024 इन्होंने यूज किया है। तो ये एक रैंकिंग आई है और इस रैंकिंग के हिसाब से इन्होंने दुनिया भर की जो यूनिवर्सिटी है ना उसको रैंक किया है। तो इनके हिसाब से जो एक नंबर पे आया है वो है अमेरिका की जो एमआईटी जो है, जो मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी जो है वो एक नंबर पे आई है। और पूरी वर्ल्ड में जो आईआईटी बॉम्बे जो है ये 149 पोजीशन पे आया है। और ये आईआईटी बॉम्बे की बात करें, इंडिया में फर्स्ट आया है, इंडिया में फर्स्ट, पूरी वर्ल्ड में अगर ग्लोबली देखें तो 149 पोजीशन पे आया है, ठीक है। याद रखना है Quacquarelli Symonds world university ranking. अगली करंट अफेयर हम लोग देखते हैं। अगली करंट अफेयर है, एक राइटर है, राइटर का नाम आप जो है याद रखो प्रिया आनंदवली सदाशिवन। बहुत जगह पर आपको प्रिया ए एस नाम इनका देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इनको जो है ऑनर किया गया है, ठीक है, इनको ऑनर किया गया है साहित्य अकेडमी बाल साहित्य पुरस्कार 2023 से। याद रखना है, साहित्य अकादमी बाल साहित्य पुरस्कार 2023 से इनको सम्मानित किया गया है। क्यों? क्योंकि इन्होंने जो है एक नोवेल लिखा, उपन्यास लिखा। उपन्यास जो है मलयालम का है, नाम मैं बोलता हूं उपन्यास का, उपन्यास का नाम क्या है तो आप यहां पे हिंदी में भी देख सकते हो, तो पेरू माजा थे कुंजिथा लुकल। तो ये एक मलयालम वर्ड है, अगर आप इसको English में ट्रांसलेट करो तो इसका मतलब क्या होता है, the children who never withered, मतलब वो बच्चा जो कभी मुरझाए नहीं, सूखा नहीं, ठीक है। तो इसका हिंदी मीनिंग कुछ ऐसा होगा। तो ये बुक के कारण इनको ये अवार्ड मिला है, प्रिया ए एस। नेक्स्ट, क्रिकेट से रिलेटेड एक न्यूज है, English प्लेयर, आप ये नाम देख सकते हो, ऑल्दो English प्लेयर के नाम इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, नाम फिर भी देख लो, हीदर नाइट और इयोन मॉर्गन। तो एक तो ये दो English प्लेयर और इनके साथ इंडियन एक प्लेयर झूलन गोस्वामी, तो इन्होंने ज्वाइन कर लिया है MCC world cricket committee WCC, ठीक है। तो एमसीसी वर्ल्ड क्रिकेट कमेटी जो है, ठीक है, इनको ज्वाइन किया है। तो English प्लेयर का नाम आप को याद रखना, आप इग्नोर कर सकते हो, याद रखो कि झूलन गोस्वामी जो है उसका याद रखो कि इन्होंने एमसीसी वर्ल्ड क्रिकेट कमेटी जो है इसको ज्वाइन किया है।
अगली करंट अफेयर हम लोग जो है हम लोग देखते हैं। तो अगली जो करंट अफेयर है वो ये है, एक ऐप लॉन्च हुई है। ऐप है फिश डिजीज रिपोर्ट ऐप। तो ऐप का नाम है फिश डिजीज रिपोर्ट ऐप। ये ऐप क्या करे, तो ये ऐप को लॉन्च किसने किया है, तो जो परसोत्तम रूपाला मिनिस्टर है, फिशरी मिनिस्टर है, इन्होंने लॉन्च किया है। तो इस ऐप से क्या होगा, अगर मान लो कोई भी फिश में कोई डिजीज वगैरह कुछ होता है तो हमारे जो फार्मर्स वगैरह है, फिशर्समैन वगैरह जो है ना, वो उसको रिपोर्ट कर पाएंगे। इससे गवर्नमेंट सही स्टेप ले पाएगी। और ये ऐप को डेवलप किसने किया है, तो डेवलप किया है ICAR, national bureau of fish genetic resource. तो इन्होंने जो है इस ऐप को डेवलप किया है। तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है। अच्छा, एक बात बता दूं मैं कि जैसे ये क्लास ऑक्साइड करंट अफेयर देख रहे हो, वैसे मेरी चैनल है क्लास ऑक्साइड स्टडी, जहां मैं जीके डिस्कस करता हूं, और क्लास ऑक्साइड पीवाईक्यू, जहां मैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन डिस्कस करता हूं। तो इनको चेक करना बिल्कुल ना भूले। डाउट वगैरह है तो आप टेलीग्राम, फेसबुक, इंस्टाग्राम पे आप मुझसे जुड़ सकते हो। बढ़ते हैं अगले करंट अफेयर की तरफ में। अगला जो करंट अफेयर है वो ये है कि लद्दाख में एक दो दिनों का फेस्टिवल, टू डे फेस्टिवल, ठीक है, फेस्टिवल का आप जो है नाम आप यहाँ पे आपको याद रखना है हेमिस तेत्सु, ठीक है। हेमिस तेत्सु जो है तो वहां का मोनेस्ट्री फेस्टिवल है, मोनेस्ट्री से जुड़ा हुआ ये है। तो जो हेमिस में जो मठ जो है, तो ये स्टार्ट हुआ है दो दिन का फेस्टिवल लद्दाख में। नेक्स्ट अगली करंट अफेयर हम लोग देखते हैं। एनटीपीसी आप लोगों ने जरूर सुना होगा, नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन जो है ये बिजली बनाती है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करती है। तो इनको मिला है प्लेटिनियम अवार्ड। प्लेटिनियम अवार्ड क्यों? क्योंकि इनको क्यों मिला है, because for the best performance in government e market procurement. मतलब क्या होता है, देखो सरकार को, गवर्नमेंट और एजेंसी को जब कुछ लेना होता है तो वो क्या कर सकती है, वो ऑनलाइन माध्यम से अलग-अलग लोगों से जो है ना उनसे ले सकती है ऑनलाइन माध्यम से। मान लो सरकारी कंपनी है, मान लो एनटीपीसी को चाहिए चेयर, फॉर एग्जांपल एनटीपीसी को ना अपने जितने भी पावर प्लांट है वहां पे चाहिए चेयर, तो काफी सारे चेयर चाहिए, तो वो क्या करेगी, ऑनलाइन जो है वो लेगी। तो ई मार्केट, तो इसी तरह बहुत दूसरे दूसरी चीजें भी तो हो सकती है ना, उनको रिक्वायरमेंट हो। तो ये चीज जो लेने के लिए इसको क्या, ये प्रोक्योर करने के लिए जो है इनको बेस्ट तरीके से प्रोक्योर करने के लिए इनको ये अवार्ड मिला है, प्लेटिनियम अवार्ड 2023 में, ठीक है। तो ये अगेन मैंने बताया कि हम आप फेसबुक, इंस्टाग्राम से आप जुड़ सकते हो, ये मेरी पर्सनल इंस्टाग्राम है, मुझसे बात कर सकते हो आप, टेलीग्राम हमारा है। इसके अलावा ये तो, इसके अलावा मेरी एक टेलीग्राम की ग्रुप भी है जहां पे डिस्कशन होती है, वो कर सकते हो। कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए क्लास ऑक्साइड स्टडी और प्रीवियस ईयर के लिए क्लास ऑक्साइड पीवाईक्यू, तो ये आप कर सकते हो। वीडियो पसंद आया तो आप जरूर लाइक, कमेंट और शेयर करें। Thank you.